यार मैं पहले सोचा करता था कि काश इस वर्ल्ड के लोग ज़ॉम्बीज में टर्न हो जाते और मैं और मेरे दोस्त ही सर्वाइवर्स होते तो कितना ज्यादा मजा आता, जिससे कि हम इस वर्ल्ड में सर्वाइव करते, गन्स वगैरह लेकर उन ज़ॉम्बीज को मारते। स्कूल टाइम्स की थोड़ी वियर्ड सोच, बट ऐसा हम सोचते इसलिए थे कि अगर इस वर्ल्ड में ज़ॉम्बीज आ गए तो स्कूल तो बंद हो ही जाएगा और पढ़ाई का भी कोई टेंशन नहीं होगा। I know ये सब बोलना थोड़ा वियर्ड है, बट क्या करे यार, ह्यूमन बींग्स तो कुछ भी सोचते हैं। और जब मैं अपने फ्रेंड्स को ये ज़ॉम्बी वाली बात बताया करता था तो वो भी इस बात से एग्री करते थे। और anime फ्रेंचाइज में हमें ज़ॉम्बी वाले एनिमेस कम ही देखने मिलते हैं, बट फाइनली बहुत टाइम के बाद एक कमाल का न्यू ज़ॉम्बी anime निकल कर आया है जिसका नाम है Zom 100 bucket list of the dead. और इस anime का प्लॉट जो मैंने अभी आपको ज़ॉम्बी वाली बात बताई उसी से थोड़ा मिलता जुलता है। एंड करंटली इस समर 2023 में बहुत से बड़े एनिमेस जिसका लोग बहुत टाइम से एयर होने का वेट कर रहे थे, जैसे कि Jujutsu Kaisen season 2, Mushoku Tensei season 2 and Bleach thousand year blood war the separation, जिसके एपिसोड्स Zom100 से पहले ही एयर होना शुरू हो गए थे। तो अब देखना ये था कि क्या इस समर Zom100 इन बड़े शोनन और सेनिन anime के बीच क्या अपने लिए एक अच्छी जगह बना पाएगा। बट इन सब के बावजूद भी इस anime का हाइप कम नहीं हुआ, not just only because it is a zombie apocalypse type anime और इसी की वजह से लोग इसका वेट कर रहे हैं, but also because of its unique concept and plot. क्योंकि मांगा रीडर्स को तो पता ही था कि क्या होने वाला है आगे anime में, क्योंकि ऑफकोर्स उन्होंने इस anime की मांगा पढ़ रखी है। बट मेन बात यहाँ पर आती है कि anime स्टूडियो इस anime के मांगा को कितने अच्छे से anime में अडाप्ट करती है in the form of episodes. क्योंकि अगर अडाप्टेशन में गलती हुई या फिर स्टोरी में थोड़ा भी रश हुआ तो समझो पूरे anime का मजा चला गया, क्योंकि मेन और मेजर फैक्टर अडाप्टेशन पर भी डिपेंड करता है। But after watching the first episode I think it has really entertained the viewers like us and also they have not disappointed the manga readers जो कि इस anime का बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। अगर इस anime के स्टोरी की बात करें तो हमारा मेन कैरेक्टर अकीरा तेंदो, जिसका सपना होता है अपने लिए एक अच्छी कंपनी में अपने ड्रीम जॉब को पाना, और वो उसको बहुत मेहनत करके अचीव भी करता है। अकीरा को हमेशा से ये लगता था कि कॉर्पोरेट लाइफ कितनी सही होती है, बस रोज नाइन टू फाइव जॉब करो, फिर घर आ जाओ और पैसे तो बाद में हर महीने आने ही हैं। बट जब वो जॉब करने लगता है तो फिर उसे पता चलता है कॉर्पोरेट लाइफ की डार्क रियलिटी, कि ये कॉर्पोरेट जॉब कितनी बेकार होती है, कंटिन्यूअसली एम्प्लॉयज को वर्क कराना और फिर ओवर टाइम कराना। बट अकीरा के कंपनी में उसके एम्प्लॉयज इंसान बन के तो बिल्कुल काम नहीं कर रहे, ऐसा लग रहा था कि उनसे जबरदस्ती और कंप्लीट प्रेशर में काम कराया जा रहा है, क्योंकि वो तो देख के ही पता चल रहा था। बट इन सब के बावजूद भी हमारा अकीरा बिल्कुल भी हार नहीं मानता और कंटिन्यूअसली बहुत मेहनत के साथ तीन साल काम करता है। एंड एट द एंड वो भी अपने जॉब को सह नहीं पाता एंड वो डिप्रेशन में चला जाता है, just like MAPPA employees. Jokes apart, but जब वो एक दिन अपने घर से ऑफिस के लिए निकल रहा होता है तो वो ये नोटिस करता है कि उसका लैंडलॉर्ड उसके नेबर को खा रहा है and this is where the true adventure starts.
एंड फिर अकीरा को ये बात पता चलती है कि उसके सिटी में मोस्टली लोग ज़ॉम्बी बन चुके हैं एंड ऑफ कोर्स वो भी तब जब बहुत सारे ज़ॉम्बीज उसके पीछे पड़ जाते हैं and at that time when Akira was running for his life he has never felt more alive than that. मतलब बंदे को इस बात की टेंशन नहीं है कि सब लोग ज़ॉम्बी बन चुके हैं और वो एट एनी मोमेंट कभी भी ज़ॉम्बी बन सकता है, बल्कि उसे इस बात की खुशी है कि अब से उसको अपने जॉब पे वापस जाना नहीं होगा। इस anime से मुझे पहले से ही एक्सपेक्टेशंस थे क्योंकि इसको मैं बहुत टाइम से एंटिसिपेट कर रहा था एंड फर्स्ट एपिसोड देखने के बाद मेरे एक्सपेक्टेशंस इसके आगे आने वाले एपिसोड से और ज्यादा हो गए। इस anime के ज़ॉम्बी जेनरा को ह्यूमर और कॉमेडी में कंबाइन किया गया है and also they have balance the humour and emotional moments perfectly. And जैसे कि हम लोग जानते हैं कि Zom100 में supernatural horror, humour and comedy elements exist करते हैं, तो उसको आगे के एपिसोड्स में अगर अच्छे से मेंटेन करके रखा जाए तो ये एक बहुत ही कमाल का ज़ॉम्बी टाइप anime बन सकता है। और अगर ये उस चीज को मेंटेन नहीं कर पाया तो आगे जाकर बहुत प्रॉब्लम्स हो सकती है, क्योंकि देखो कुछ एनिमेस होते हैं जिनकी शुरुआत तो बहुत अच्छी होती है बट एंड में जाकर कुछ रीजंस की वजह से वो ऑफुल बन जाते हैं। And specially Bug Studios just came out of nowhere and literally nailed its animation. मतलब फर्स्ट एपिसोड की एनिमेशन बहुत डिसेंट तो थी ही, but I also really like the colour composition used in it and इसके dull work life and bright और कलरफुल फ्रीडम की तो बात ही कुछ अलग है। एंड जहां तक मुझे पता है कि बग फिल्म्स ने कोमी कांट कम्युनिकेट के एपिसोड वन के प्रोडक्शन में और समर टाइम रेंडरिंग के कुछ एपिसोड्स में प्रोडक्शन एडवांसमेंट और असिस्टेंस भी की है, तो एनिमेशन में तो कोई कमी नहीं होगी। अकीरा अपनी बकेट लिस्ट बनाएगा जिसमें वो ज़ॉम्बी बनने से पहले क्या कुछ करना चाहता है वो लिखेगा एंड करेगा, एंड जैसे जैसे स्टोरी प्रोग्रेस होगी वैसे वैसे ही बढ़िया कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस होंगे। और बताना तो बहुत कुछ है पर ज्यादा बता दिया तो वो स्पॉइलर हो जाएगा, तो इस anime को जरूर देखना, वर्थ इट है। और ज़ॉम्बी एपोकलिप्स टाइप anime पसंद है तो ये anime आप ही के लिए है। ये म्यूज एशिया और म्यूज इंडिया यूट्यूब चैनल में फ्री में अवेलेबल है, तो आप इसे वहां पर देख सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना और comment करके ये बताना कि ये रिव्यू आपको कैसा लगा। तो तब तक के लिए बाय।